12 ज्योतिर्लिंगम के बारे में मैं पूछना चाहूंगी। हमारे भारत में बहुत विशेष महत्व है 12 ज्योतिर्लिंगम का, तो इनकी जो स्थापना हुई है वो किस उद्देश्य से हुई है?
जी।
भारत के हर कोने-कोने में है और बहुत ज़्यादा इसकी अ, मान्यता बहुत है, तो इसकी उत्पत्ति के पीछे क्या कारण है?
जी। सौराष्ट्रे सोमनाथं च श्रीशैले मल्लिकार्जुनम उज्जैन्यं महाकालम ओमकार ममलेश्वरम।
हम्म।
कौन कहाँ है? केवल इतना स्मरण मात्र कर लें अगर। प्रातः सायं पठेन नरः सप्त जन्म कृतम पापम स्मरणेन विनश्यति, ऐसा वेद कह रहा है, ऐसा शिव महापुराण कह रही है।
हम्म। हम्म।
बारह ज्योतिर्लिंग क्यों बनाए गए वो बताने के पहले केवल बारह ज्योतिर्लिंगों का नाम आया, इसलिए मैं कह रहा हूं केवल नमन कर लें मात्र।
हम्म।
केवल बारह ज्योतिर्लिंग कह देने मात्र से व्यक्ति के सात जन्मों के पाप ताप समाप्त हो जाते हैं। इस धरा को पाप विमोचन करने के लिए, इस धरती से पाप समाप्त करने के लिए, इस धरती का भार समाप्त करने के लिए, इसको निष्पाप करने के लिए।
अच्छा।
और एक बात कहूं, जीवन में संकट क्यों आते हैं?
हम्म। कहीं ना कहीं हमारे कर्मों का ही रिटर्न हमको मिलता है।
फल है।
हम्म।
दो हाथ पैर का आदमी एक जमीन पर पशुओं की तरह रेंगने के लिए मजबूर है और दूसरा महलों में आनंद ले रहा है।
हम्म। हम्म।
अंतर क्या है?
कर्म।
कर्मण्येवाधिकारस्तु, तुम्हारा कर्म तुम्हारे फल का चयन करता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतकर्म शुभा शुभम, अच्छे और बुरे कर्म का फल तुमको मिलता ही है, कंफर्म है ना?
हाँ बिल्कुल।
जो जैसा कर्म करेगा वैसा फल पाएगा।
हम्म, हम्म।
हा? ये सब सबको पता है, सब जानते हैं इस बात को।
हम्म।
उस कर्म के प्रभाव को अगर ये जान गए आप कि भैया बुरा कर्म किया तभी तकलीफ आई, कुछ पाप किया तभी तकलीफ आई, अच्छा करते तो सुख मिलता, तो बुरे कर्म को काटेगा कौन?
बिल्कुल। हम्म।
बुरे कर्म को समाप्त करेगा कौन?
हम्म।
बुरे कर्मों को कौन काट कर खत्म खत्म करेगा? आपके पापों को, आपके तापों को, आपके संतापों को, आपके संकटों को, आपकी मुसीबतों को, आपके रोगों को, आपके घर के गृहस्थी के रोजमर्रा के झंझावाद को कौन समाप्त करेगा? महादेव।
ईश्वर।
बड़ी बढ़िया प्रार्थना है, पापो हम पाप कर्मा हम। ऐसी प्रार्थना दूसरी जगह नहीं। हजारों ग्रंथ उठाओ आप, अठारह पुराण उठाओ, छह शास्त्र उठाओ, चार वेद उठाओ, आपको इसका इसकी रिपलिका नहीं मिलेगी, इसका इसका डुप्लीकेट नहीं मिलेगा। अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतकर्म शुभाशुभम, जब तुम जान जाते हो तो इस प्रार्थना की जरूरत पड़ती, और ये प्रार्थना सिर्फ महादेव में है, बाकी कहीं नहीं मिलेगी आपको। क्या प्रार्थना है? पापो हम पाप कर्मा हम पापात्मा पाप शंभव त्राहिमाम पार्वती नाथ सर्व पाप हरो भव, सारे पापों तापों को हरो मेरे नाथ, हे पार्वती के नाथ, हे शंभु, हे दयालु, हे दयानिधान, हे करुणा के सागर, मेरे पाप ताप काटो। किसी से डायरेक्ट ये कभी नहीं कहा गया मेरे पाप काटो। आपको बोला जाए भगवान रामचंद्र जी की, तो आप क्या कहेंगी? जय।
हाँ।
कृष्णचंद्र जी की जय, दुर्गा माता जी की, हनुमान जी की आप जय कहेंगी।
जय। जय। हम्म।
और उसके बाद Har Har महादेव, ऐसा किसी के बारे में बोलते हैं?
Mahadev.
इसका मीनिंग क्या है? इसमें क्या कह रहे हो आप? आप कह रहे हो हर हर हरो हरो हरो, महादेव मेरे पाप हरो, महादेव मेरे संताप हरो। सीधा डायरेक्ट जिससे आप अपने संतापों के बारे में बात कर रहे हैं, बिल्कुल डायरेक्ट, नो इधर उधर, सीधा अधिकार में। जैसे अपने माँ बाप से किसी ने भी कभी भी माँ बाप से मांगने में कहा जय मम्मी देवी, आरती लेके शुरू हो गए, प्लीज पांच सौ रुपए देना, मुझे पिज्जा लाना है। नहीं ना, सीधा जाते हैं पिज्जा लाना, पांच सौ रुपए देना।
हाँ, अधिकार से।
अधिकार से, जिस पर तुम्हारा अधिकार है, जो तुम्हारा है, जिसने तुम्हारे लिए सर्वस्व बना रखा है, वहां तुम सीधा जाते हो, हाथ उठा कहते हो भाई सिलेंडर है हम।
हाँ। अधिकार हो। हम्म।
किसी ने बंदूक दिखाई तुम क्या बोलते हो? सिलेंडर, कुछ मारना मत भाई मुझे, तो मैं मैं हारी मान गया।
<laughs> बिल्कुल। हम्म।
तुम जाकर कहते हो मैं हार गया, सब तरफ से हार चुका हूं, कोई मेरा सहायक नहीं है। Har Har Mahadev, मेरे पाप हरो, मेरे संताप हरो, मेरे कष्ट हरो, मेरे दुख हरो, मेरी मुसीबतें हरो, मेरे रोग हरो, मेरे संताप हर लो, मुझे सुखी कर दो, मुझे समृद्ध कर दो, मुझे सब दे दो।
हम्म। हम्म।
देने वाला इतना दयालु है, इतना कृपा निधान है, इतना भोलानाथ है, कुछ भी ले जाओ।
भोलानाथ है। हम्म।
बड़ी अद्भुत चीज है जब आप शिवरात्रि पे बात कर रहे हो, जब आप भगवान शिव की बात कर रहे हो, तो मुझे याद आता है पार्वती जी का विवाह हुआ, बोले सबका महल है महाराज, हमारे लिए भी कुछ करो प्रभु, मेरे लिए कुछ नहीं करेंगे आप?
हम्म। हम्म।
बहुत कहने पर महादेव ने कहा ठीक है, अच्छा करते हैं।
हम्म।
विश्वकर्मा को बुलाया, भाई किसका महल बन रहा है?
हम्म।
देवताओं का नहीं, महादेव का बन रहा है, तो वैसे ही बनना चाहिए।
महादेव का। हम्म।
विश्वकर्मा को बुलाया, कुबेर को बुलाया, जितना धन लगे लगाओ और स्पेशल बनाओ, पूरा नगर बनाओ, स्पेशल बनना चाहिए।
अच्छा।
सोने का महल बनाया गया, सोने का मकान बनाया गया, दिव्य अद्भुत व्यवस्था करी गई।
का
अब इतना अच्छा बना तो उसकी गृह प्रवेश किससे कराएं? कोई बड़ा विद्वान चाहिए।
तो वो बनाया कहाँ? स्थान कहाँ था?
सब धरती पे करते हैं ये, ये धरती में रहते हैं, धरती वासियों के साथ रहते हैं, उसी तरह से जीते हैं।
अच्छा।
इनको ऊपर जाने का कोई शौक नहीं है। ये कहते हैं यही ठीक हूं मैं, मैं तो अपने बच्चों के साथ रहना चाहता हूं।
<laughs> सही बात। हम्म।
बनाया, फिर ये हुआ गृह प्रवेश करना है, मकान बनाए तो गृह प्रवेश चाहिए, पूजा करना भाई, इसका शुभ मुहूर्त करना है।
हम्म। हम्म।
तो कोई विद्वान बुलाया जाए।
अच्छा।
तो सबसे ज्यादा विद्वान कौन? तो बोले ब्रह्मा जी। बोले नहीं नहीं, ब्रह्मा जी से भी विद्वान है एक आदमी। कौन? बोले पुलस्त का नाती, विश्वश्रवा ऋषि के घर का एक बच्चा है, वो बड़ा विद्वान है, उसको बुलाया जाए।
अच्छा। अच्छा।
उसको बुलाकर पूजा कराया जाए। उससे पूजा कराया गया, पूजा वूजा हो गया, सारा सब कुछ संपन्न हो गया। बारी आई दक्षिणा की कि भाई अब पूजा कराए तो दक्षिणा भी तो देंगे ना।
हम्म। बिल्कुल।
तो दक्षिणा का मतलब होता दक्षता आंकलने यति सा दक्षिणा। दक्षिणा कितनी? जितनी उसकी दक्षता हो। कोई कोई हो सकता है हजार रुपए में काम करता हो, कोई हो सकता है पचास हजार में काम करता हो।
हम्म हम्म।
एक राइटर है, वो एक स्टोरी लिखने के पांच सौ रुपए लेता है।
हम्म।
एक राइटर वो पांच लाख रुपए लेता है, कोई पचास लाख भी लेता है, उसकी काबिलियत है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। सबकी अपनी हम्म हम्म।
दक्षता आंकलने यते सा दक्षिणा। दक्षिणा हमेशा दक्षता को आंकलन करती है। तो उसने पूछा दक्षिणा दीजिए।
हम्म। हम्म।
महादेव ने कहा क्या दें? बोली मेरी दक्षता के हिसाब से दीजिएगा, मैं सबसे बड़ा विद्वान हूं, सबसे बड़ी दक्षिणा चाहिए।
अच्छा।
तो महादेव ने कहा जो तुम मांगोगे वो दे देंगे।
हम्म।
तो महादेव के सन्मुख बैठे हो, जो मांगोगे दे देंगे।
हम्म।
तो उसने कहा ये जो आपने महल बनाया है ना, ये बहुत सुंदर है, यही दे दो दक्षिणा में।
हम्म।
वो वही महल है, वो वही नगरी है जिसको लंका कहा जाता है, और उस बालक का नाम रावण था।
अच्छा।
सोने की लंका, सोने की नगरी महादेव ने अपने लिए बनाई थी, दान में दे दी सोने की लंका, त्रिभुवन में जा बजा था डंका।
ओ। अच्छा।
वो सोने की लंका महादेव ने अपने लिए बनवाई थी। उस बच्चे का नाम रावण था जिसको सोने की लंका मिली।
हम्म।
वो लंका रावण की नहीं, वो नगर, वो महल बनाया गया था किसके लिए? भगवान शंकर के लिए।
पर हाँ।
इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने जब सुंदरकांड में लंका का चर्चा किया तो क्या लिखा?
हम्म।
मंदिर मंदिर प्रतिकर शोधा, देखे जहां अगणित जोधा। राक्षसों के घरों को मंदिर कह रहे हैं गोस्वामी तुलसीदास जी। क्यों? क्योंकि वो भगवान शंकर का घर था, तो उसको महल कैसे कहें।
शंकर का घर। हम्म।
और अंतिम में देखो, जो राक्षसों के समूह का नेतृत्व करने वाला सर्वश्रेष्ठ और परम राक्षस है, मतलब बड़ा राक्षस है रावण, उसके बारे में क्या कहा गोस्वामी जी ने?
रावण। हम्म। हम्म।
गयो दशानन मंदिर माही, अति विचित्र कही जात सुनाही। इतना सुंदर, इतना अद्भुत बना, क्या कहा जाए उसके बारे में। ऐसा कह रहे गोस्वामी तुलसीदास जी। क्यों? क्योंकि because of, क्योंकि वो हनुमान जी शिव जी का स्वरूप है, वही आए हैं।
हाँ। तो उन्होंने
वो कह रहे हैं वो अंदर घुस गए तब तो ये पूरा मंदिर हो गया, इन्हीं के लिए बनाया गया था, यही अंदर थे तो हमारे लिए मंदिर ही है। तो बोले मंदिर मंदिर प्रति शोधा,
अच्छा, तो लंका के लिए उन्होंने मंदिर शब्द यूज किया।
मंदिर शब्द का उपयोग किया क्योंकि वो भगवान शिव के लिए बनाया हुआ था। तो भगवान शंकर के लिए, शिव के लिए जब आप दानी कहते हो तो इससे बड़ा कोई नहीं, जब आप दया निधान कहते हो तो इससे ज्यादा कुछ नहीं। कोई आदमी घंटा चढ़ा उतारने गया, घंटा चुराने गया, अब मिल नहीं रहा, क्या करें, खोले कैसे?
हम्म।
और ऐसा इत्तेफाक है कि हमेशा घंटा शिवलिंग के ठीक ऊपर लगाया जाता है।
ऐसा विधान है।
हाँ।
अब वो करे क्या, खोले कैसे, तो व्यक्ति शिवलिंग के ऊपर ही चढ़ गया घंटा खोलने के चक्कर में, प्रकट हो गए, खुश हूं मैं, वरदान मांगो।
अच्छा। क्यों?
बोले अभी तक कोई फूल चढ़ाता, कोई पत्ती चढ़ाता, कोई हाथ चढ़ाता, कोई पैर चढ़ाता, कोई सर चढ़ाता, किसी ने सर चढ़ाया तो मैंने उसको दस सर दे दिए, तुमने तो अपने आप को ही चढ़ा दिया तो मैं तुम्हें दस जन्म दूंगा।
हाँ।
कोई भी स्थिति में प्रसन्न हो जाने वाले, हर सिचुएशन में, जैसे आपके माँ बाप कैसे खुश हो जाते हैं, आप आप तोतली भाषा में कुछ भी कह रहे हैं वो मुस्कुरा कर आनंद ले रहे होते हैं, अरे वाह, अरे वाह, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
हाँ।
छोटा बच्चा आपसे हाथ से ऐसे हाथ लड़ाते ना, वो जब लड़ाने लगता तो आप जानबूझ के हार जाते हैं, आप कहते हैं ओ आप जीत गए, आप जीत गए, आप बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
हाँ, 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 हाँ।
भगवान शंकर लाइक दैट, भगवान शिव लाइक दैट।
हम्म।
वो आपको जिताने के लिए, हार जाने के लिए विवश हैं, वो आपसे प्रेम जो करते हैं। ऐसा दया निधान, ऐसा करुणा का सागर दूसरा कोई नहीं है।
हम्म। तभी उसे देवों के देव महादेव का नाम बोला गया है कि वो सब मतलब सबसे ऊपर है।
हाँ जी,
जो भी आपकी कोई भी मनोकामना है, कोई भी संकट है, उसको पुकारो, सब हर लेगा वो।
जी जी, अगर वो वो हैं आपके साथ तो सब है आपके साथ।